आज हम बात करने वाले हैं Krishna Mukherjee की, जो अपने जेट ब्लैक हेयर्स और एक्टिंग स्किल्स के लिए जानी जाती हैं। Krishna Mukherjee को पहचान ये है मोहब्बतें, नागिन और subhashagun जैसे टीवी सीरियल्स से मिली। खासकर वो subhashagun सीरियल में शगुन के रोल के लिए खूब पसंद की जा रही हैं और उनकी क्यूटनेस की भी लाखों फैन फॉलोइंग है। कृष्णा को मौनी रॉय की लुक लाइक भी कहा जाता है, पर कृष्णा को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं। तो ऐसा क्यों और कैसे कृष्णा डांसर से एक एक्ट्रेस बनी, और क्या Aly Goni और कृष्णा के रिलेशनशिप के सिर्फ र्यूमर्स थे या फिर ये सच में रिलेशनशिप में रह चुके हैं? इन सभी सवालों के जवाब आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपको बताने वाली हूँ। तो hello friends and welcome back to my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ और हेल्दी होंगे। 12 अगस्त 1992 को कोलकाता की एक बंगाली हिंदू फैमिली में बहुत ही क्यूट और टैलेंटेड बच्ची का जन्म हुआ, जिन्हें आज आप Krishna Mukherjee के नाम से जानते हैं। कृष्णा के जन्म के कुछ टाइम बाद ही इनकी पूरी फैमिली लुधियाना शिफ्ट हो गई थी। बंगाल और लुधियाना उनके दिल के कितने करीब है, इस बात का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि उनका एक ड्रीम रोल है कि वो बाला टेलीफिल्म्स में एक ऐसा डबल रोल प्ले करना चाहती हैं जिसमें एक रोल में वो लुधियाना की दिखाई जाए, मतलब पंजाबी, और एक में बंगाली। कृष्णा की फैमिली की बात करें तो इनकी फैमिली में इनके मम्मी पापा और एक सिस्टर हैं। इनकी मम्मी का नाम रूबी मुखर्जी है, जो कि एक हाउसवाइफ हैं। इनके पापा का नाम विश्वरूप मुखर्जी है, जो कि एक बिजनेसमैन है। इनकी सिस्टर सारू मुखर्जी, जो कि एक ब्लॉगर हैं। कृष्णा बचपन में क्या बनना चाहती थी ये तो वो कभी नहीं जानती थी, लेकिन वो हमेशा से ही कहा करती थी कि वो बस फेमस होना चाहती हैं। लेकिन फेमस कैसे होते हैं इस बात का उन्हें कोई आइडिया नहीं था। बड़े होते होते कृष्णा का इंटरेस्ट डांस की तरफ होने लगा और वो अपने काफ़ी स्टेज शोज करने जाने लगी। पर गाइज, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कृष्णा बचपन में इतनी इंट्रोवर्ट हुआ करती थी कि वो किसी भी नई जगह बिना पेरेंट्स या सिस्टर के नहीं जा सकती थी। ऐसा ही एक इंसिडेंट तब हुआ जब 2005 में उन्हें हंगामा टीवी के एक डांस के लिए मुंबई बुलाया गया और वहां तक आने के लिए 2 टिकट्स भी दिए गए थे। लेकिन कृष्णा इतना ज़्यादा डरा करती थी और अपनी सिस्टर के बिना कहीं जाना प्रेफर नहीं करती थी। और उस टाइम भी उन्होंने 100 वालों से जिद करके एक एक्स्ट्रा टिकट बुक कराया। उसके बाद ही वो मुंबई गईं। डांस का पैशन बढ़ते बढ़ते कृष्णा का सपना कोरियोग्राफर बनने का होने लगा और उसे पूरा करने के लिए वो दिल्ली आ गईं। Kingdom of Dreams dance academy का पार्ट रहने की वजह से कृष्णा का स्टेज फियर भी निकल गया और इतने लोगों के सामने परफॉर्मेंस देने में भी कोई परेशानी नहीं हुई। इसी के चलते उनका कॉन्फिडेंस लेवल इतना डेवलप हो गया था कि उनका कॉन्फिडेंस देखकर 2014 में उन्हें झल्ली अंजलि सीरियल में सीना के रोल के लिए सिलेक्ट कर लिया गया। ये कृष्णा का डेब्यू सीरियल था। आप सोच रहे होंगे कि कोरियोग्राफर बनने आई अंजलि ने आखिर ऑडिशन क्यों दिया। दरअसल कृष्णा मुंबई में अपने दीदी और जीजू के साथ रहा करती थीं, जिन्हें कृष्णा अपने सेकंड मॉम एंड डैड मानती हैं। मुंबई में ऐसे ही उनके एक फ्रेंड ने उनसे ऑडिशन के लिए वीडियो रिकॉर्ड करने को कहा और कृष्णा का वो पहला ऑडिशन था जिसने उनकी लाइफ पूरी तरह बदल दी और उन्हें एक्टिंग का चस्का लग गया।
पर कृष्णा ने कभी कोई एक्टिंग वर्कशॉप अटेंड नहीं की थी और बचपन से ही इंट्रोवर्ट रहने के बावजूद वो मुंबई में सरवाइव कर पाई।
इसका।
इसका कारण था कि वो बतौर डांसर अपने फील्ड में काफ़ी सक्सेसफुल रही हैं। कृष्णा अपनी स्किल्स को डेवलप करने के लिए हॉलीवुड मूवीज़ बहुत देखा करती थी। अपने पहले शो के बाद उन्होंने काफ़ी टीवी कमर्शियल में काम किया। साल 2015 में इन्होंने ट्विस्ट वाला लव सीरियल में अर्शिया का रोल किया। इसके बाद इन्हें 2016 में स्टार प्लस के सीरियल ये है मोहब्बतें में आलिया राघव का रोल मिला, जो कि इनकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट रहा। इस करेक्टर ने और कृष्णा की परफॉर्मेंस ने इन्हें एक्टिंग इंडस्ट्री में काफ़ी पॉपुलैरिटी दिलाई। साल 2019 में वो नागिन 3 में तामसी का निगेटिव रोल कर चुकी हैं, जो रोल वो एक्चुअली निगेटिव होने की वजह से प्ले नहीं करना चाहती थी। इसके अलावा वो कलर्स टीवी के शो कुछ तो है नागिन एक नए रंग में लीड रोल भी कर चुकी हैं। साथ ही कृष्णा ये है आशिकी के एपिसोड में भी काम कर चुकी हैं और अब वो subhashagun सीरियल में शगुन का रोल प्ले करते नजर आ रही हैं, जिसमें इनकी एक्टिंग कमाल की है। शो में इनके को स्टार शहजादा धामी के साथ इनकी जोड़ी को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जा रहा है। बात करें कृष्णा की फैन फॉलोइंग की तो इंस्टाग्राम पर इनके 2 मिलियन से भी ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। वहीं यूट्यूब पर भी इनका एक चैनल है जिस पर इनके 1.49 के सब्सक्राइबर्स हैं। बात करें कृष्णा की पर्सनल लाइफ की तो ये र्यूमर्स रह चुके हैं कि कृष्णा Aly Goni के साथ रिलेशनशिप में हैं, क्योंकि इन दोनों को फोटोज से लेकर पार्टी में साथ देखा जाता था। पर जब उनसे इस बारे में पूछा गया तो कृष्णा ने कहा कि उनके पेरेंट्स Aly Goni को अच्छे से जानते हैं, इसलिए वो Aly Goni के साथ इतना अच्छा बॉन्ड शेयर करती हैं, पर हम दोनों सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। पर फैंस को फिर भी बिलीव नहीं हुआ और ये बात तब क्लियर हो गई जब बिग बॉस के दौरान Aly Goni और जैस्मिन भसीन ने अपने रिलेशन को रिवील किया। कृष्णा को हमेशा से ही एक्ट्रेस मौनी रॉय का लुक लाइक बोला जाता है और ऐसा सुनना कृष्णा को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। एक इंटरव्यू के दौरान कृष्णा ने बताया कि नागिन 3 के ऑडिशन से लेकर अब तक उन्हें सब मौनी रॉय की ही लुक लाइक कहते रहे हैं। उन्हें इस तरह का कंपैरिजन इसलिए पसंद नहीं है क्योंकि उनकी खुद की भी एक आइडेंटिटी है और वो चाहती हैं कि लोग उनके लुक्स पर ध्यान न देकर उनके काम को अप्रिसिएट करें। सो गाइज, ये थी लाइफ स्टोरी Krishna Mukherjee की। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको Krishna Mukherjee किस रोल में सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। और ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इंस्पायरिंग वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.